बाला जी बीबीपी मशीन की जानकारी बीबीपी मशीन मिलने के बाद सबसे पहले आप मशीन को स्विचाउन करें इसके लिए मशीन के दाईं तरफ दी गई इस बटन को दबाएं अब मशीन के साथ आए चार्जर को कनेक्ट करके मशीन को चार्ज करें चार्जर को इस तरह से मशीन पर लगए चार्जर कनेक्ट हो जाने के बाद इस तरह से चार्जिंग का इंडिकेशन स्क्रीन पर आपको दिखेगा पूरी तरह से शुरू हो जाने के बाद मशीन पर यूजर आईडी पासवर्ड पूछा जाएगा Demo के लिए User ID 1 दबाएं और Enter प्रेस करें और Password भी 1 दबाएं और Enter प्रेस करें सही Login हो जाने पर आपको ये स्क्रीन नजर आए गी BPP मशीन की बैटरी और Charging की जानकारी के लिए मशीन पर दी गई इस Menu बटन को आप दबाएं इसके बाद Battery Status का Option सेलेट करें यहाँ पर बैटरी और Charging से Related सारी जानकारी आपको स्क्रीन पर नजर आएगी इस Page से बाहर आने के लिए आप स्क्रीन पर दी गई इस Cancel बटन को दबाएं बीबीप मशीन में कुछ सैंपल डेटा फैक्टरी से ही लोड किया आएगा जैसे Header Footer, Logo, Product Master, Unit Master, Operator Master और Configuration Data इस डेटा को निकालने के लिए मशीन पर दी गई इस Menu बटन को दबाएं फिर Settings Option को सेलेक करें फिर General Settings में जाएं यहां अगले पेच पर जाने के लिए इस नीचे के Arrow को दबाएं फिर Erase Master के Option को सेलेक करें इससे मशीन में जो डेटा है वो Erase हो जाएगा इस मशीन में टोटल तीन Basic Operations हैं पहला Mode है Normal Billing इसमें Item और Quantity की Entry लेकर आप Direct Bill निकाल सकते हैं इसके लिए सबसे पहले Screen पर दिखा रहे Table Number में एक Number Enter करें दाइसो तक की सुविधा दी गई है अब आइटम को चुने आइटम को चुनने के लिए हमारे पास दो Option है पहला Option नमबर से सच करें इसके लिए मशीन पर दी गई इन Number Keys में से आप Number को Enter करें और आइटम सेलेक्ट करें जैसे कि इस मशीन में एक से सौ प्रोड़क्ट डाले गए हैं तो एक से लेकर सौ के बीच में आप Number डाल कर Enter बटन दबाएं इससे वो आइटम सेलेक्ट हो जाएगा यहाँ पर इस सेलेक्टेड आइटम की कॉंटिटी हम Enter करेंगे ऐसे ही दूसरा आइटम हम सेलेक्ट करते हैं दूसरा आइटम के नाम से हम सर्च करें इसके लिए सबसे पहले Enter बटन को प्रेस करें अब सारे आइटम यहाँ लिस्ट में हमें नज़र आएंगे अब यह उपर और नीचे दिये हुए एरो वाली बटन को दबा कर आइटम को सेलेक्ट करें Enter बटन प्रेस करें और उसकी कॉंटिटी एंडर करें ऐसे ही हम एक बिल में ज्यादा से ज्यादा 25 आइटम तक चुन सकते हैं एक बार सारे आइटम चुन लिए गए हो तो मशीन पर इस प्रिंट की बटन को दबाएं इससे ये बिल मशीन में सेव हो जाएगा और बिल का प्रिंट बाहर आएगा बीबीपी मशीन का दूसरा मोड है के ओटी मोड इसमें हम बीबीपी मशीन को रेस्टोरांट और होटेल जैसी जगा पे इस्तेमाल कर सकते हैं जहां अलग-अलग टेबल के हिसाब से के ओटी या डाइरेक्ट बिल भी निकल सकता है बीबीपी मशीन को रेस्टोरांट या होटेल में यूज़ करने से पहले इसके कुछ सेटिंग्स को बदल लें सबसे पहले इस मेनू बटन को प्रेस करें यहां पर Manage Database option को सेलेक्ट करें मशीन में जो भी प्रोड़क्ट है उसकी जानकारी यहां स्क्रीन पर मिल जाएगी अपने रेस्टोरांट और होटेल के हिसाब से हम प्रोड़क्ट या रिसीट पर प्रिंट होने वाले हेडर फुटर या प्रोड़क्ट के यूनिट को यहां बदल सकते हैं प्रोड़क्ट को बदलने के लिए option 1 सेलेक्ट करें यहाँ पर जो machine में product है हम उसमें changes कर सकते हैं या खुद नए product हम इसमें add कर सकते हैं नया product add करने के लिए option 2 select करें यहाँ पर product का नाम एंटर करें और एंटर प्रेस करें यहाँ पर प्रोड़क्ट का रेट एंटर करें और एंटर प्रेस करें यहाँ पर प्रोड़क्ट का यूनिट सेलेक्ट करें सारी एंटर हो जाने के बाद इस स्क्रीन पर आपको सारे डीडिल्स दिखाई देंगे अब आगे जाने के लिए एंटर प्रेस करें यह प्रोड़क्ट मशीन के मेमरी में एड हो जाएगा और आगे की बिलिंग के लिए हमारे पास अवेलिबर रहेगा इसी तरह हम इस रिसीट पर प्रिंट होने वाले हेडर फुटर को भी बदल सकते हैं उसके लिए ऑप्शन नंबर चार्ज को सेलेक्ट करें ऑप्शन टू प्रिंट दबाने से हमें पता चलेगा के हमारे मशीन में क्या हेडर फुटर सेव है इस हेडर फुटर को एडिट करने के लिए हम ऑप्शन नं सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर हम स्क्रोल करकर देख सकते हैं कि हमारे पास टोटल कितनी लाइने हैं हमें जिस भी लाइन को एडिट करना है उसे सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करें यहाँ जो टाइटल चाहिए वो टाइटल लिखें और एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें हेडर को एनेबल करें फॉन साइज सेलेक्ट करें और कंफर्म करने के लिए एंटर दबाएं अब मशीन में केयोटी मोड को एनेबल करने के लिए सबसे पहले मेनू आप्शन को सेलेक्ट करें इसके बाद सेटिंग सेलेक्ट करें और फिर अप्लिकेशन सेटिंग सेलेक्ट करें इसमें ऑप्शन नमबर चार्ट UDF फील्ड को आउन करें एनेबल करें और UDF में एक नाम सेट करें और एंटर दबाकर आगे बढ़ें हमारे होटेल और रेसोरांट में जितने टेबल होंगे उसकी रेंज यहां पर एंटर करें इस तरह से केयोटी एनेबल हो जाता है कैंसल दबाकर में स्क्रीन पर आजाएं अब जो टेबल नमबर हमने एंटर किये थे उन में से एक नमबर यहां पर एंटर करें और एंटर दबाकर आगे बढ़ें आइटिम को सेलेक्ट करने के लिए हमारे पास दो आप्शन है अब इस मशीन में अगर सो प्रोड़क्ट हैं तो एक से लेकर सो तक एंटर करके जो आइटम चाहिए वो सेलेक्ट कर लें उसकी कॉंटिटी एंटर करें इससे वो आइटम सेलेक्ट हो जाएगा दूसरा आप्शन है कि हम इस स्क्रीन पर एंटर बटन दबाएं इससे सारे प्रोड़क्टे नाम हमारे सामने आ जाएंगे इन स्क्रोल बटन से हमें जो प्रोड़क्ट चाहिए वो हम सेलेक्ट कर सकते हैं और एंटर दबाकर उसे सेलेक्ट कर लें और कॉंटिटी उसमें एंटर कर लें जब सारे प्रोड़क्ट एंटर हो जाएंगे तो मशीन पर दी गई इस print बटन को दबाएं अब मशीन में आपको कई options दिखेंगे सबसे पहले print केयोटी option को आप select करें इससे मशीन में record save हो जाएगा और एक केयोटी generate होगा ऐसे ही हम एक टेबल के केयोटी generate कर सकते हैं और फिर जब सारे केयोटी order पूरे हो जाएगा तो टेबल नंबर select करें इस print बटन को दबाएं और दूसरा option build select करें तो सारे केयोटी का यहाँ build बाहर आजाएगा यहाँ केयोटी में जो हमने item select किया था वही item यहाँ build में भी हमें मिलेगा और उसका total यहाँ पर दिखाई दे रहा है बीबीप मशीन का तीसरा mode है calculator mode इस mode में जाने के लिए यहाँ main screen पर zero button को प्रेस करें इससे calculator mode on हो जाएगा यहाँ पर हम basic calculation कर सकते हैं quantity एंटर करें और उस item का rate एंटर करें और एंटर प्रेस करें इसका total यहाँ पर हमें नजर आएगा इसी तरह हम जितने item की चाहे उतना calculation यहाँ कर सकते हैं सारी calculation हो जाने के बाद दुबारा एंटर प्रेस करें अब cancel बटन दबाएं अब print निकालने के लिए एंटर की बटन प्रेस करें जो भी calculation हमने यहाँ पर किया है हमने दो product लिये थे दोनों product उनका rate और total यहाँ पर bill में हमें दिखाई दे रहा है बालाजी bbp machine का चौधा mode है hotkey mode hotkey mode में हम item selection के लिए shortcut set कर सकते हैं machine पर दी गई इन 13 alphabet keys को हम hotkey यानि item shortcut की तरह use कर सकते हैं hotkey set करने के लिए सबसे पहले machine पर दी गई इस menu button को दबाए अब option number 5 hotkey setting को select करें अब इन 13 alphabet keys में से जिस key पर भी item selection shortcut set करना है उस key को press करें यहाँ इन scroll keys की मदद से हम item select कर सकते हैं या direct number entry करके हम item select कर सकते हैं अब enter प्रेस करने पर यह item जो hotkey हमने select किया था उस पर set हो जाएगा confirm करने के लिए enter button प्रेस करें इससे यह item हमारे इस key पर hotkey की तरह set हो गया है इसी तरह अगर किसी दूसरी key को भी hotkey बनाना है तो दोबाला से hotkey setting सेलेक्ट करें दूसरी key सेलेक्ट करें अब item सेलेक्ट कर लें और enter प्रेस करें confirm करने के लिए enter बटन दबाएं menu page से बाहर आने के लिए cancel दबाएं billing के लिए hotkey का इस्तिमाल करने के लिए सबसे पहले table number entry करें आगे जाने के लिए enter बटन दबाएं अब item सेलेक्ट करने के लिए hotkey का इस्तिमाल करें इस hotkey पर जो item हमने set किया था वो यहां display हो जाएगा यहां quantity enter करें आगे जाने के लिए enter दबाएं इससे यह item select हो जाएगा और इसका total हमें screen पर दिखाई देगा इसी तरह जो दूसरा item हमने hotkey पर set किया था उसे select करें उसकी quantity enter करें और आगे जाने के लिए enter दबाएं इससे यह item भी हमारे bill में include हो जाएगा अब bill निकालने के लिए machine पर दी गई इस print बटन को दबाएं bill option select करें इसी तरह हम 13 product इन 13 keys पर set कर सकते हैं अगर इससे जादा product hotkey की तरह set करना है तो hotkey settings के वक्त shift बटन का इस्तिमाल करें इससे हर keeper हम दो product save कर सकते हैं यानि total 26 products हम hotkey की तरह इस्तिमाल कर सकते हैं इस bbp machine में अलग-अलग reports निकलते हैं reports के menu में जाने के लिए इस menu button को प्रेस करें फिर option 1 reports को select करें इस machine में detailed और summary report मिलाकर 17 reports दी गई हैं detailed report में हमें bill wise, item wise और इसी तरह से अलग-अलग reports मिल सकती हैं bill wise report निकालने के लिए option 1 select करें आज का दिन select करें तो इस report में इस machine से निकले हुए सारे bills दिखाई देंगे दूसरी report है item wise report इसे select करने के लिए दो प्रेस करें आज का दिन select करें यहां पर product का id एंटर करें जितने product का number हम यहां पर enter करेंगे report में उतने product आज के दिन में कितने बेचे गए और उनसे कितने पैसे जमा हुए यह report में हमें दिखाई देंगे आगे जाने के लिए enter दबाएं summary report option को select करने के लिए दो प्रेस करें यहां month wise year wise, hour wise, day wise और rate wise और ऐसे ही और भी summary report है month wise report select करने के लिए एक प्रेस करें यहां month enter करें और आगे जाने के लिए enter दबाएं इससे एंडर किये हुए महीने का summary report जनरेट हो जाएगा अज़ झाल